तो दोस्तों बेसिकली ये notification chrome के होते हैं। chrome के अंदर किस तरह से ये notification आते हैं तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि जब आप किसी भी वेबसाइट को विज़िट करते हो या किसी भी वेबसाइट के ऊपर कोई नया जो टैब है वो ओपन आ जाता है तो उसमें आप अलाउ कर देते हो जाने अनजाने के अंदर, तो जिसके बाद आपकी notification है ये आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने इनको स्टॉप किस तरह से करना है, रोकना किससे है। तो उसके लिए सबसे पहले आपने अपने जो chrome ब्राउज़र है इसको ओपन कर लेना है, जिससे कि हाँ मैंने अपना जो chrome ब्राउज़र है उसको ओपन कर लिया है, ठीक है। जब आप इसको ओपन करोगे, ओपन करने के बाद आपके पास यहाँ पे राइट साइड के ऊपर थ्री डॉट पे आपने क्लिक कर लेना है इस तरह से। देन उसके बाद आपने आ जाना है यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन में। नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेटिंग वाला, यहाँ पे आपने इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइट सेटिंग, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको डिफरेंट ऑप्शन जो है वो दिखाई देते हैं, जैसे कि लोकेशन है, कैमरा है, माइक्रोफोन है और उसके बाद notification है। तो notification वाले ऑप्शन के अंदर आपने जाना है, लेकिन यहाँ पे आपका मे बी notification वाला जो ऑप्शन है वो ऊपर नीचे भी हो सकता है मे बी। तो अब आपने यहाँ पे ऑप्शन जो है इसको सर्च कर लेना है, जो कि notification का ऑप्शन आपके पास आएगा। तो इस notification वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे इस तरह का आपके पास जो इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको देख सकते हैं आप ब्लॉक वेबसाइट जो है वो जो मैंने आपने ब्लॉक की हुई है वो भी आपके पास हो जाएंगी। अब इसके बाद जो नीचे अलाउड वाला जो ऑप्शन है इसके अंदर जैसे कि टेन वेबसाइट है जो कि मैंने जिनको अलाउ किया हुआ है, जो कि मुझे notification भेज सकती हैं। तो अब मैंने इनमें से जिन भी वेबसाइट का notification block करना है तो वो मैं कर सकता हूँ। इसके अलावा कुछ वेबसाइट ऐसी हैं जिनका मैं notification जो है उनको ब्लॉक नहीं करना चाहता। तो अब आपने देखना है कि जो भी notification जिस भी वेबसाइट का आपने ब्लॉक करना हो सिंपली आपने उसके ऊपर क्लिक कर लेना है इस तरह से। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आ जाओगे, अलाउ notification वाला ऑप्शन आपको मिलता है, तो यहाँ से आपने इसको बैक कर देना है। तो इस तरह से आपका जो उस वेबसाइट का notification है वो बंद हो जाएगा, जिसके बाद आपके पास उस वेबसाइट से कोई भी notification आपके पास नहीं आएगा। तो इस तरह से आप अपने chrome के अंदर जितने भी notification आपको आते हैं उनको स्टॉप कर सकते हैं, रोक सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, इन्फॉर्मेटिव रही होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।